हम अभी जब्रेडा में आये हैं जब्रेडा से बस्पा के परत्यासी आदित्य ब्रजवाल जी डोर टू दोर जाकर परचार कर रहे हैं किस तरह की उनकी तैयारिया है चुनाओकर लेकर इनसे बात करते हैं आदित्य जी किस तरह का समर्थन मिल ला है जी मैं गाओं गाओं डो टोट डोर गूमने का काम कर रहा हूँ जनता का बहुत ज्यादा भारी समर्थन बहुजन Sमाज पार्टी को मिल रहा है और जहां भी जन Easy्थ पर बहु't ज्याक पार्ठी और हीrit सुनायोग मैं परचार पर रोग लगाई हुई है रैलिया नहीं कर सकते तो इस बार नया अनुभव देखने को मिल दा है कि हर लोगों से मिलने का मोखा मिल दा है तो किस तरह का अनुभव मिल दा है जि बहुत अच्छा नुभव है लेकिन बहुजन समाज पार्टी पहले से ही जमनी स्थर पर कारे करते रही है बहुत अच्छा पार्टी को फोलो करते वे परचार कर रहे हैं किस तरह से चुनाओं को देखने हैं इनका बहुत अच्छा हो रहा है और पूरे जबरेड़ा सीट पर पूरे इनीकी लहर है और किसी की लहर नहीं है और साती मोजे परदान जी मोजे परदान जी क्या कहें जे एक ऐसा है हमारा गाउं सुलेंपूर आज पुतान पढ़ता है बहुत बड़ा गाउं है और वहां दूसरी पार्ड़ी के बहुत कंडिडेट ने उतरे हैं और भारी विरोध है वहां वरत्मान विधायक का भी और व अब बहुत बाइट के साथ है मुद्दे क्या है मुद्दे विकास के मुद्दे हैं जो है देशाराज करनवाल जी क्या उन्होंने विकास नहीं कर वाया या आप देख लिए कर शना नगतमा जाकर गली नंबर 20 में जाकर करके देख लिए आप क्या लिए बीस में 22,23,24,25 कितना बुरा हाले पानी की निकासी नहीं है लोग वहां तभा तभा तभाई में जी बिलकुल पानी की वेश से तो क्या इस बार आदित्य जी विधायक होंगे जबर्टे से हमारे साथ आदित्य बिरजवाल और सलेमपुर राजबताना के परधान जिनका साथतोर से कहना है कि देशराज करणवाल जो विधायक है यहां से उन्होंने कोई विकास नहीं करवाया और इस बार जन्ता जो है बहुजन समाज पार्टी का विधायक बनाने जा रही है अपने सेयोगी विनोज चोधिर के साथ मैं मुहम्मद अजीम नियूजवर्ट इंडिया हर्दुआर जबर्ट